आज के video में हम जानेंगे नेट एग्जामिनेशन के बारे में। नेट का जो पेपर फर्स्ट होता है, बेसिकली हम पेपर फर्स्ट के बारे में ही सारी इंफॉर्मेशन लेने वाले हैं इस video में। पेपर फर्स्ट क्या है एंड इसमें मार्किंग कैसी होती है, नेगेटिव मार्किंग होती है नहीं होती है, कितने मार्क्स का होता है, कौन कौन से टॉपिक्स हैं जो आपको कवर करने होते हैं एंड syllabus, ठीक है, सारा syllabus डिटेल में हिंदी में हम ये जो syllabus है वो हम जानेंगे। तो नेट एग्जामिनेशन के बारे में, और हाँ, जो भी कैंडिडेट हैं जो नेट एग्जाम के बारे में नहीं जानते हैं, ब्रीफली मैं उनको बताऊंगी नेट एग्जाम क्या है। तो अगर आप भी इंटरेस्टेड हैं नेट एग्जामिनेशन के बारे में जानने के लिए या पेपर फर्स्ट के बारे में, क्योंकि पेपर फर्स्ट देखिए इसका जो सिलेक्शन प्रोसीजर है, टू पेपर्स होते हैं इसमें, paper first, paper second. Paper first सभी कैंडिडेट के लिए होता है और पेपर सेकंड जो रहता है वो सब्जेक्ट वाइज रहता है। तो पेपर फर्स्ट आप सभी कैंडिडेट के लिए जो भी नेट एग्जामिनेशन के बारे में इन फ्यूचर सोच रहे हैं कि नेट एग्जाम देना है, उन सभी के लिए ये video काफी इंपॉर्टेंट रहेगा। तो वीडियो एंड तक देखेगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। हेलो एवरीवन, मैं हूं आस्था, वेलकम करती हूं आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. तो पहले मैं बताऊंगी नेट एग्जाम क्या है उन कैंडिडेट के लिए जो कि नहीं जानते हैं नेट एग्जामिनेशन के बारे में। तो जो नेट है, नेट का फुल फॉर्म होता है नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट। ये एक नेशनल लेवल का एलिजिबिलिटी टेस्ट है जिसको हम हिंदी में राष्ट्रीय पात्रता परीक्षा कहते हैं। एंड ये यूजीसी के द्वारा कंडक्ट कराया जाता है। यूजीसी के द्वारा एनटीए जो नेशनल टेस्टिंग एजेंसी है ये इसके लिए एग्जामिनेशन कंडक्ट करती है और इसका नोटिस साल में दो बार रिलीज किया जाता है। नेट एंड jrf दोनों का एक ही पेपर होता है और नेट और jrf में क्या डिफरेंस है इस पर मैं ऑलरेडी वीडियो अपलोड कर चुकी हूं और आप सभी ने उस वीडियो पर बहुत सारा प्यार मिला है, आप सभी का बहुत पसंद किया है आप सभी ने वो वीडियो जिसमें मैंने नेट और jrf के बारे में आपको बहुत ही सिंपल वे में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया था। सो, अगर आपने विजिट नहीं किया है, आई बटन पर लिंक दे दूंगी, नेट एंड jrf में क्या डिफरेंस है वो आप देख लीजिएगा। ओके, सो बेसिकली जो नेट एग्जाम है वो किसको देना चाहिए, तो नेट एग्जामिनेशन जो है अगर आप किसी कॉलेज या इंस्टीट्यूट में या हम कहें प्रोफेसर, मतलब किसी कॉलेज में, इंस्टीट्यूट में, यूनिवर्सिटी में अगर आप टीच करना चाहते हैं, मींस लेक्चरर या प्रोफेसर आप बनना चाहते हैं, तब आपको नेट एग्जाम देना होता है। तो वो सभी कैंडिडेट जो कि सोच रहे हैं आगे चल के कॉलेज में पढ़ाने का सोच रहे हैं, कॉलेजेस में पढ़ाने का, तो उनके लिए नेट एग्जाम इंपॉर्टेंट है। और ये नेशनल लेवल का है, सभी कैंडिडेट के लिए ऑल इंडिया से जितने भी स्टूडेंट हैं या कैंडिडेट हैं जो भी कॉलेज में लेक्चरर या प्रोफेसर बनना चाहते हैं वो नेट एग्जाम दे सकते हैं। इसका नोटिस आपको यूजीसी की वेबसाइट पर या एनटीए की वेबसाइट से आप ऑनलाइन अप्लाई करते हैं तो वहां पर आपको चेकआउट करते रहिए, साल में दो बार इसका नोटिस रिलीज होता है। ओके, सो ये तो हुई नेट एग्जाम की बात। नेट एग्जाम क्या है जो नहीं जानते थे उनको मैंने ब्रीफली बताया। अब इसका जो पेपर है, पेपर फर्स्ट के बारे में अब हम इसमें अच्छे से जानेंगे पेपर फर्स्ट क्या है।
इसका जो सिलेक्शन प्रोसीजर है इसमें टू पेपर होते हैं, paper first and paper second. Paper second subject wise रहता है क्योंकि आप जिस सब्जेक्ट से कर रहे हैं उस हिसाब से आपका रहता है, लेकिन पेपर फर्स्ट सभी कैंडिडेट के लिए होता है। तो चलिए अब हम पेपर फर्स्ट के बारे में देखेंगे। तो यहाँ पर हम पेपर फर्स्ट का syllabus देखेंगे। उसके पहले हम यहाँ जान लेते हैं कि जो पेपर फर्स्ट है, क्योंकि पेपर फर्स्ट जो रहेगा वो सभी कैंडिडेट के लिए है, तो सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। और ये जो net exam है ये आपको इसमें कंपटीशन काफ़ी आपको टफ होता है क्योंकि ऑल इंडिया से इसमें बहुत बड़ी संख्या में एप्लीकेशंस इनवाइट किए जाते हैं और अप्लाई करते हैं। काफ़ी कैंडिडेट नेट एग्जामिनेशन के लिए अप्लाई करते हैं, तो इसमें आपको थोड़ा मेहनत ज़्यादा करनी होगी, हार्ड वर्क करना होगा। ठीक है, अगर हम बात करें पेपर फर्स्ट की, तो पेपर फर्स्ट में कुल फिफ्टी प्रश्न होते हैं, फिफ्टी क्वेश्चंस होते हैं और हर एक क्वेश्चन टू टू मार्क का रहता है, टू मार्क का वन क्वेश्चन होता है। इस तरह से टोटल हंड्रेड मार्क का आपका पेपर रहता है। अब जो नेट एग्जामिनेशन का जो पेपर फर्स्ट है ये आपके लिए टेन यूनिट्स इसमें सेलेक्ट की गई हैं, यानी जो टेन यूनिट्स हैं, टेन टॉपिक हम कह सकते हैं जिससे रिलेटेड आपके आपसे जो नेट का पेपर फर्स्ट है इसमें क्वेश्चन किए जाते हैं। टेन यूनिट से हर एक यूनिट से आपसे फाइव फाइव क्वेश्चन किए जाते हैं। वही यूनिट मैं अभी आपको यहाँ पर बताऊंगी। सो टेन यूनिट रहती हैं, टेन यूनिट से हर एक यूनिट से फाइव फाइव क्वेश्चन आते हैं, टू एक क्वेश्चन टू मार्क का, इस तरह से फिफ्टी क्वेश्चन हंड्रेड मार्क्स के रहते हैं। और अगर हम बात करें नेगेटिव मार्किंग की, तो इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं रहती है। एंड पेपर फर्स्ट के लिए आपको टाइमिंग एक घंटे का दिया जाता है। तो ये तो हुई बेसिक सी जानकारी जो एग्जाम आपका होता है। ठीक है, एंड ऑब्जेक्टिव टाइप ही आपका क्वेश्चन रहेगा। चलिए अब हम इसकी बात करेंगे syllabus की। तो देखिए जिन टेन यूनिट्स की मैं बात कर रही थी उसमें यूनिट वन, ये यूनिट्स हैं जिसमें से आपके क्वेश्चन आते हैं। तो फर्स्ट जो यूनिट है वो है टीचिंग एप्टीट्यूड। टीचिंग एप्टीट्यूड से आपसे क्वेश्चन किए जाते हैं जिसमें कि teaching concept, objectives, level of teaching जैसे कि memory and understanding and reflective, characteristic and basic requirements. तो टीचिंग एप्टीट्यूड में जैसे कि अगर हम बात करें तो विशेषताओं और उद्देश्यों सहित शिक्षण की अवधारणा, शिक्षण प्रक्रिया को प्रभावित करने वाले विभिन्न कारक, विभिन्न मूल्यांकन प्रणाली जो छात्रों के प्रदर्शन को प्रभावित करेगी, शिक्षण प्रक्रिया में विभिन्न शिक्षण विधियों का प्रयोग किया जाना, ये जो टॉपिक्स हैं ये आपके टीचिंग एप्टीट्यूड से रहती हैं। इसके अलावा टीचिंग सपोर्ट सिस्टम जिसमें कि traditional, modern and ICT based रहता है, and evaluation systems, elements and types of evaluation. Okay, so ये आपका टीचिंग एप्टीट्यूड रहेगा। इसके बाद जो सेकंड यूनिट से आपके क्वेश्चन किए जाएंगे, हर एक यूनिट से फाइव फाइव क्वेश्चन ही आएंगे। सेकंड जो यूनिट से क्वेश्चन आएगा वो है रिसर्च एप्टीट्यूड का। रिसर्च एप्टीट्यूड जो आपका टॉपिक रहेगा, यूनिट रहेगा, इसमें आपका research meaning, types and characteristic, positivism and post positivism, approach to research, method of research, step of research, ये आपका अनुसंधान से रिलेटेड हुआ, रिसर्च से रिलेटेड, जिसमें अगर हम हिंदी में बोले तो अनुसंधान प्रक्रिया का फ्लो चार्ट, अनुसंधान के लिए प्रयुक्त नैतिकता, थीसिस एंड लेख लेखन सहित लेखन कौशल, विशेषता और उद्देश्यों सहित अनुसंधान की अवधारणाएं, ये आपका अनुसंधान योग्यता का syllabus है। फाइव फाइव आएंगे सभी से, ठीक है। यूनिट थर्ड देखेंगे तो ये है कंप्रेंशन। कंप्रेंशन में आपका communication, meaning, type, characteristic of communication, effective communication, verbal, non verbal, intercultural and group communication, classroom communication, mass media and society. और इसमें अगर हम हिंदी में देखें कम्युनिकेशन का तो अनुसंधान पर, सॉरी जो कम्युनिकेशन का है इसमें शिक्षा और भारत और विश्व, इससे रिलेटेड क्वेश्चन, अर्थव्यवस्था रिलेटेड, अर्थव्यवस्था बेस्ड क्वेश्चन, साहित्य, शिक्षा में प्रयोग किए जाने वाली एक तकनीक, मतलब किस तरह से पढ़ाया जाता है, इस तरह से ये कम्युनिकेट करना, बच्चों के बीच में किस तरह से आप कम्युनिकेट कर सकते हैं, ये आपका टॉपिक्स है या यूनिट है फोर्थ। इसके इसके बाद बात करेंगे, सॉरी कंप्रेंशन, ओके कंप्रेंशन है ये। कंप्रेंशन में आपका passage of text to be given, यानी आपको एक पैसेज दिया जाता है और उसके बाद आपको उसके क्वेश्चंस के आंसर देने होते हैं, ठीक है, ये होगा कंप्रेंशन। कम्युनिकेशन हमने अभी देखा। फिफ्थ है mathematical reasoning and aptitude. Mathematical reasoning and aptitude में टाइप्स ऑफ reasoning, जिसमें कि आपका नंबर सीरीज आ जाता है, लेटर सीरीज आ जाता है, codes and relationship, blood relationship जो रहते हैं उनसे रिलेटेड आएगा। मैथमेटिकल एप्टीट्यूड में fraction, time, distance, ratio, proportion, percentage, profit and loss and interest and discounting, average, ये आपका मैथ में है। जैसे कि कोडिंग, डिकोडिंग, दिशा, दूरी अगर हम हिंदी में देखें तो डिस्टेंस वाला, एंड uh, संख्या सीरीज यानी नंबर सीरीज, ये आपका योग्यता और तार्किक अभिव्यक्ति means mathematical and reasoning aptitude से आते हैं। फाइव क्वेश्चन ही इससे आएंगे, सभी से फाइव फाइव रहेंगे। सिक्स जो आपकी यूनिट रहेगी वो रहेगी लॉजिकल reasoning की। लॉजिकल reasoning, अब लॉजिकल reasoning में आपका होना चाहिए understanding the structure of arguments, arguments form, structure of categorical and propositions, mood and figures, formal and informal, fallacies, uses of language, ठीक है, ये आपका रहेगा। वेन डायग्राम, इसमें अगर हम हिंदी में बात करें तो इसमें आपका लॉजिकल reasoning में तर्क, सदृशता कथन, भ्रांतियां, ये अवधारणाएं, एंड वेन आरेख, जिसमें कि आपका वेन डायग्राम, जिसको हम हिंदी में वेन आरेख, सिलोगिज्म, प्रमाण, अनुमान, ये जो टॉपिक्स हैं ये सारे आपके। अब ये जो syllabus है ये आपका हर साल यही रहता है, कोई इसमें ज़्यादा चेंजिंग कुछ भी नहीं होती है। आप इस साल एग्जाम दिए हो या आप इन फ्यूचर आगे आने वाले net exam दे रहे हो, लगभग आपका syllabus यही रहता है, कुछ भी चेंजिंग इसमें नहीं होती है। तो आप अभी से अगर आप net exam देना चाहते हैं तो आपको अभी से इस syllabus की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए, आपको एग्जाम की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए, क्योंकि ये जो एग्जाम होगा नेशनल लेवल का एग्जाम है और इसमें काफ़ी कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा रहता है। एंड जो पेपर फर्स्ट है इसकी तैयारी बेसिकली सबको इसलिए ज़्यादा करनी चाहिए क्योंकि ये सभी कैंडिडेट के लिए, तो इसकी तैयारी ज़्यादा अच्छे से करनी है। फर्स्ट पेपर है, जब आप इसको क्लियर करेंगे तभी आप सेकंड पेपर के लिए एलिजिबल होंगे। एंड फर्स्ट पेपर सभी के लिए कंपलसरी है, सभी किसी भी सब्जेक्ट से आप कर रहे हो। सेकंड पेपर सब्जेक्ट वाइज होता है, इसलिए फर्स्ट में आपको कॉम्पिटिशन ज़्यादा मिलेगा, तो फर्स्ट पेपर की आप तैयारी ज़्यादा अच्छे से करिए। इसके बाद है आ, हम बात करेंगे सेवंथ यूनिट जो है डाटा इंटरप्रिटेशन, जिसमें sources, acquisitions and classification of data, quantitative and quantitative data, data interpretation, data and governance ये रहेगा। जिसमें आपका अगर हम बात करें तो इसमें आ जाएगा आपका डाटा इंटरप्रिटेशन में टेबल चार्ट, वार्ड चार्ट सहित ग्राफिकल, एंड जिन विषयों पर डेटा इंटरप्रिटेशन आधारित है वो उनके लाभ, हानि, परसेंटेज, समय का काम, इस तरह से क्वेश्चन, ठीक है। इसके बाद है eighth number information and communication technology ICT। ICT में आपका जनरल, इसमें आपका सूचना और संचार प्रौद्योगिकी अवधारणाएं संक्षिप्त रूप में, संक्षिप्त अक्षरों, ईमेल संरचना सहित इंटरनेट अवधारणाएं, आईसीटी में डिजिटल प्रगति, सरकारी योजनाओं में आईसीटी का प्रयोग, ये रहेगी। मैं आपको इसको हिंदी में इसलिए बता रही हूँ क्योंकि मैंने मेंशन किया हुआ है हिंदी में आपको syllabus, तो यहाँ आप इंग्लिश में, क्योंकि इसका जो ऑफिशियल syllabus है वो मैं यहाँ पर इंग्लिश का पीडीएफ मैंने डाउनलोड किया हुआ है जो आपको यहाँ बता रही हूँ, लेकिन हिंदी में आपको एक्सप्लेन कर दे रही हूँ कि हिंदी में आपको अगर जो कैंडिडेट हैं हिंदी में देख करके आए हैं थंबनेल पर, तो उनको हिंदी में पता होना चाहिए। ओके, सो ये हुआ। इसके बाद नाइन नंबर में आ जाएगा पीपल डेवलपमेंट एंड एनवायरनमेंट। तो पर्यावरण और प्रदूषण से रिलेटेड ये टॉपिक रहेगा आपका, जिसमें आपका विश्व संगठन द्वारा लोगों के स्वास्थ्य पर पड़ने वाले प्रभाव को कम करने के लिए की गई पहल, यानी प्रदूषण को कम करना या रोकना, इससे रिलेटेड रहेगा। एंड विभिन्न प्रदूषणों का अध्ययन, जिसमें कि आपका एयर पॉल्यूशन आ जाता है, वाटर पॉल्यूशन आ जाता है, सॉइल पॉल्यूशन आ जाता है, अलग-अलग जो पॉल्यूशन हैं इन सभी से रिलेटेड क्वेश्चन। एंड ऐसे अधिनियम जो पर्यावरण को पर्यावरण के अनुकूल बनाने में मदद करेंगे उनसे रिलेटेड, एंड प्राकृतिक संसाधन जिन्हें संबोधित करने की आवश्यकता है उनसे रिलेटेड, जैसे कि solar system, wind, soil, hydro, ये जो रहेंगे, तो ये सारे टॉपिक्स आपके रहेंगे, यानी पॉल्यूशन, पर्यावरण एंड प्रदूषण से संबंधित, एनवायरमेंट एंड पॉल्यूशन से रिलेटेड।
इसके बाद हायर एजुकेशन सिस्टम आ गया। हायर एजुकेशन सिस्टम में आपका उच्च शिक्षा संस्थान Institute of Higher Learning and Education in ancient India, जिसमें उच्च शिक्षा संस्थान जैसे कि M H R D, U G C, A I C T E, N C E R T, इनसे रिलेटेड भारत में उच्च शिक्षा का विकास, ठीक है, उच्च शिक्षा से संबंधित आंकड़े, विभिन्न स्तरों पर शिक्षा, तकनीकी, पेशा, मूल्य, राष्ट्रपति और राज्यपाल के कर्तव्यों सहित राजनीति और प्रशासन, ये आपका उच्च शिक्षा संगठन में आ जाएगा। आप यहाँ से देख सकते हैं, अगर जिनको हिंदी समझ में नहीं आ रहा है वो इंग्लिश का है, आप स्क्रीन पर इंग्लिश से समझ सकते हैं, और जो इंग्लिश नहीं समझ पा रहे हैं उनको मैं हिंदी में आपको एक्सप्लेन कर दे रही हूँ। ओके, तो इसके बाद अगर हम देखो, जैसे मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर फाइव फाइव क्वेश्चन आएंगे, तो देखिए five questions each carrying two marks are to be set from each model and whenever graphics, uh, pictorial questions are set of set candidate, uh, candidate a passage followed by equal number of questions and weightage of। तो ये आपके जो भी क्वेश्चंस कितने मार्क्स के रहेंगे वो हमने देख लिए, नेगेटिव मार्किंग आपका नहीं रहेगा। एंड इन फ्यूचर आप net exam, क्योंकि अभी का net exam हो गया, अब जो आएगा net exam उसकी तैयारी अगर आप कर रहे हैं तो आपको अभी से इसकी तैयारी करनी चाहिए। थोड़ा सा आपको टफ पड़ सकता है, इसलिए आप अभी से पेपर फर्स्ट की तैयारी, और पेपर सेकंड आपका सब्जेक्ट वाइज रहता है तो वो सब्जेक्ट पर डिपेंड करता है। अगर आप कमेंट करेंगे तो मैं उस पर भी वीडियो अपलोड कर दूंगी। एंड I hope आपको ये वीडियो पसंद आया हो, हेल्पफुल रहा हो। वीडियो पसंद आया हो, वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। Thank you.